गुरपुर जिला फडरेर्शन समीती के चार प्रबंध विकास खंडों पिप्रावली भाठट सहजनवा सर्दार नगर के सतस्यों का चुनाओ मंगलवार को भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच SDM कोल्ट में संपन हुआ जिसमें निर्वाचन अधिकारी बनाए गए मुख्य राजस्व अधिकारी बलराम सिंग इस्थिती पर नियंतरन बनाए रखे हुए थे मंगलवार को संपन हुए चुनाओ में सर्दार नगर से डॉक्टर विने कुमार सिंग, जे आर एफ, पिप्रावरी से सूर्प्रकास सिंग, कौशिक, सहजनवा से इन प्रताप सिंग, तथा भटहट से दुरगे स्पांडे वीजाई गोसित किये गए इनी चुने गए 13 सदस्यों द्वारा 25 अप्रैल को सभापती और उप सभापती का निर्वाचन किया जाएगा आपको बताते चलें कि जिला सहकारी फडेशन के प्रबंध समीति के लिए 13 सदस्यों चुने जाते हैं जिसमें से 9 सदस्यों पहले ही निर्विरोध चुने जा चुके हैं बाकी 4 सदस्यों का चुनाओ किया गया सबसे दिल्चस्म मुकाबला सहजनवा के सीट पर देखने को मिला जहां दोनों प्रत्यासियों के बराबर वोट मिलने पर फैसला लाटरी सिस्टम से किया गया गुरकु नियू से बात करते हुए मुख निर्वाचन अधिकारी बलराम सिंग ने बताया कि अधिकारी बलराम सिंगला अधिकारी जाग करते हुए मुख ने जीए मुख ने बलराम सिंगां सिंगा अधिकारी गया जो अंदर आओ, अंदर आओ, अंदर आओ इदर देखिए अधाय आओ आगे भी बना अधाय अधाय अमधाइब बड़े दिन बागे अपशार अधाय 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 तेमित के जिसमें से नौने गुरोध हो गए थे चार निवाचन शेत्रों पर आज चुना हो गया है जिसमें पर प्रेदी शेत्ष संक्यास साथ पर सुरी प्रकास 29 मतपा करके विजयाई मसित्रे हैं और यान्यन सिंग 16 मतपा कर दोसे नौन पर आए हैं इसी प्रकार भट आठ निवाचन 6 संक्या 10 में दुर्गेश पांडे 27 मतपा के विजयाई हुए हैं और निवाचन 6 संक्या 11 सरदा नगर में दिनागमार सिंग 16 मतपा करके विजयाई पर सित्रे हैं इसी प्रकार संग्ईắ ce n Maps निवाचन 6 सरद्बारा में इंद्र पतार सिंग दanoरा भी 18 मतपा प्राथ किये गई और दोशी प्रत्यांसी नैहलादेवित्वी थी हुन्होंने भी 14 मतपाथ किये इसमें उन्हें लाट्री कराया राट्री सिस्टम ने इंद प्रताब सिंग्ध की पर्चि निकाली गई और निकली निर्वाची द्वोचित किया गया इस प्रकाय से इन्द प्रताब सिंग्ध निर्वाचित द्वोचित किया गया जो एघ iladicate चुने गये हैं और एक सरकारद्वार नमिलेटेड है यानि 14 है इनी मेंसे लोग सवापती और उसवापती के लिए खड़े होंगे तो कल ये सूची जो है 14 लोगों की अनंती मदाता सूची का फ्रकासन साड़े आठ बजे से 9 बजे की बीच किया जाएगा अनंती मदाता सूची पर आपती दाखिल करने का समय नो से नो तीस तक है मदाता सूची पर प्रापता प्रकातियों का निस्तार नो तीस से दस तीस पर किया जाएगा और अनंती मदाता सूची का फ्रकासन दस तीस बजे से ग्यारा बजे के बीच किया जाएगा नाम निदेशन पत्र दाखिल करने का समय ग्यारा से बारा बजे तक है और नाम निदेशन प्रपत्र वापस लिया जाना एक बज़ के तीस बिनिट से दो बज़े तक होगा चुनाओ चिन्नों का आवंटन निदेशन का प्रपत्र दो से धाई बज़े के बीच होगा और यदि आवश्चेप होगा तो मद्दान जो है तीन से चार के बीच में होगा और उसके बाद तदकार मत करना होगी और विवाचन परणाम की भूश्मा की जाएगी